हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक होगा dieback disease of rose. Disease का कॉमन नेम है रोज़ dieback डिजीज़। इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म है, ये एक फंगस के द्वारा कोज की जाती है, जिसका साइंटिफिक नेम है डिप्लोडिया रोजेरम। लेकिन कभी-कभी ये डिफरेंट टाइप के फैक्टर्स जैसे कि एडवर्स वेदर कंडीशंस या फिर एडवर्स सॉइल कंडीशंस या फिर पुअर हस्बेंड्री के द्वारा भी dieback डिजीज़ जो है उसके symptoms देखने को मिलते हैं। यानी कि एक इन सारे फैक्टर्स के कारण एक मिलीजुली डिजीज़ है। symptoms की बात करते हैं तो dieback डिजीज़ के कॉमन सिम्टम क्या होंगे कि इसमें जो भी अपीयरेंस शो होती है वो पहले अपर वाले पार्ट्स में शो होगी एंड उसके बाद वो ऊपर से नीचे की तरफ आएगी, इसीलिए इसको बोलते हैं dieback. इसमें क्या होगा, जो टिश्यूज़ होते हैं उनका नेक्रोसिस हो जाता है। नेक्रोसिस का मतलब टिश्यूज़ की डेथ हो जाती है और ब्राउनिंग कलर का अपीयरेंस देते हैं। ब्राउनिंग कलर की जो अपीयरेंस होती है वो ब्रांचेस पे, शूट टिप्स पे एंड स्टेम्स पे नज़र आती है। तो browning and dieback of shoot tips, branches और स्टेम्स। जो फंगस होता है उसकी जो ग्रोथ होती है या फ्रूटिंग बॉडीज़ होती हैं वो हमें इस प्लांट के ऊपर आसानी से विजिबल हो जाती हैं। स्पेशली लीव्स और स्टेम के ऊपर जो स्पॉट्स बनते हैं ब्राउन कलर के, उनके ऊपर हम इनकी फ्रूटिंग बॉडीज़ को देख सकते हैं। वैसे तो ये एक माइनर डिजीज़ में कंसिडर की जाती है, लेकिन अगर इसका ज़्यादा स्प्रेड हो गया तो ये काफ़ी मात्रा में जो रोज़ की क्रॉप है उसको डैमेज कर देती है एंड बहुत ज़्यादा मात्रा में यील्ड लॉस होता है। ये इमेज है जिसमें कि हम देख सकते हैं कि dieback डिजीज़ में ब्राउनिंग जो हो रही है या नेक्रोसिस जो हो रहा है, डेथ ऑफ टिश्यूज़ जो हैं वो अपर से नीचे की तरफ फैल रहे हैं। management की बात करें तो इसका management हम दो तरीके से कर सकते हैं या दो तरीके हम अडॉप्ट करते हैं। First non chemical control and second आएगा chemical control. Non chemical control में हमें जो वेल प्रिपेयर्ड सॉइल होती है उसी में हम हमें रोजेज़ के प्लांट्स को की शोविंग करनी चाहिए या फिर उनकी प्लांटिंग करनी चाहिए। उस एरिया में हमें रोजेज़ के प्लांट्स नहीं ग्रो करने चाहिए जिस एरिया में हमने पहले एक क्रॉप या एक फसल हमने उनकी ले ली हो, बिना किसी मेजरमेंट को यूज़ किए। अगर हम उनमें उस जगह पर प्रॉपर रिमीडियल एक्शंस यूज़ कर लेते हैं उसके बाद हम उसको वहाँ पर भी ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है कि जिस सॉइल को हम चूज़ कर रहे हैं वहाँ ना ज़्यादा ड्रॉट की कंडीशंस यानी कि ना ज़्यादा सूखे की अवस्था होनी चाहिए, ना ही ज़्यादा पानी भराव वाली अवस्था होनी चाहिए। प्लांट जो है उसको हमें एक प्रॉपर अवस्था में, एक प्रॉपर स्टेज पर और एक प्रॉपर क्वांटिटी में ही फर्टिलाइजर्स को देना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा फर्टिलाइजर्स की जो क्वांटिटी है वो भी प्लांट को ससेप्टेबल बना देती है डिजीजेस के अटैक के लिए। जब हम प्रूनिंग करते हैं तो उस टाइम पे सारे डेड और डैमेज्ड वुड जो होती है उसे फील्ड से निकाल देना चाहिए और जितने भी वीक और क्रॉसिंग ब्रांचेज हैं जो कि ज़्यादा ओवर क्राउडिंग कर रही है उनको भी प्रूनिंग के थ्रू हमें हटा देना चाहिए। नेक्स्ट आता है केमिकल management. तो डाई बैक ऑफ रोज़ के लिए ऐसा कोई स्पेशल फंजीसाइड्स हम यूज़ नहीं करते हैं या स्पेशल फंजीसाइड रिकमेंड नहीं किया जाता है, लेकिन फिर भी अगर डाईबैक के symptoms दिखते हैं तो हम किसी भी टाइप का फंजीसाइड यूज़ कर लेते हैं। बट स्पेशली अगर हम रोज़ की क्रॉप में powder mildew, rust and black spot disease के लिए जो फंजीसाइड्स यूज़ करते हैं उन्हीं से डाईबैक का कंट्रोल भी हो जाता है जो फंगस के थ्रू होता है। परंतु फिर भी अगर हमें यूज़ करना हो तो हम black spot, rust and powdery mildew में जो फंजीसाइड्स यूज़ करते हैं हम उनका इस्तेमाल कर सकते हैं।